ओम शांति। जैसा कि हम जानते हैं कि जुलाई मास हमारी परम आदरणीय मनमोहिनी दीदी जी का स्मृति मास है और 28 जुलाई को दीदी जी ने अपनी संपूर्ण अवस्था को प्राप्त किया, एडवांस पार्टी में अपना स्थान लिया और विशेष दीदी यज्ञ की कुशल प्रशासक बनकर रही, यज्ञ की बागडोर को बखूबी निभाया। दीदी दादी की जोड़ी भी बहुत मशहूर थी। कहा जाता था दो शरीर और एक जान, मना इतनी अच्छी तरह दोनों ने इस यज्ञ की बागडोर को प्यारे बाबा के हाँ, नक्शे कदम पर चलकर सुंदर तरीके से संभाला, एक एग्जाम्पल बनकर दिखाया और यज्ञ की सेवाओं का बहुत विस्तार किया। दीदी के जीवन की जो विशेषताएं हैं और अपने जीवन द्वारा दीदी ने जो हम सबको सिखाया है, वो मधुर शिक्षाएं और विशेषताएं हमें प्यारे मधुबन घर से एक सौगात के रूप में प्राप्त हुई है। तो सुनते हैं दीदी के जीवन की विशेषताएं और शिक्षाएं। परम प्यारे अव्यक्त मूर्त मात पिता बाप दादा के अति लाडले यज्ञ की पूर्वज आत्माओं की सूक्ष्म सकाश द्वारा स्व सेवा और विश्व सेवा में सदा आगे बढ़ने वाले, सदा सर्वशक्तिमान बाप को साथी बनाए, सर्व के प्रति शुभ चिंतक बन, व्यर्थ चिंतन और चिंता से मुक्त रहने वाली निमित्त टीचर्स बहनें तथा सर्व ब्राह्मण कुलभूषण भाई बहनें, ईश्वरीय स्नेह संपन्न मधुर याद स्वीकार करना जी। बात समाचार। मधुबन में वर्तमान समय बहुत अच्छी तपस्या भट्टियों की लहर चल रही है। विशेष ये जुलाई मास हम सब की अति स्नेही बाप दादा के नैनों की नूर, सच्ची दिलरुबा पतिव्रता दीदी मनमोहिनी जी की मधुर शिक्षाएं, उनकी दिव्य पालना सहज स्मृति में आने लगती है। 28 जुलाई हम सब की मीठी दीदी मनमोहिनी जी का Smruti divas है। दीदी जी की दूरदृष्टि, परखने की शक्ति, ईश्वरीय नियम मर्यादाओं में दृढ़ता के साथ पालन करने और कराने की शक्ति का सब वर्णन करते हैं। वैसे तो आप सब दीदी जी के जीवन परिचय से परिचित ही हैं, फिर भी दीदी का लौकिक जीवन परिचय भी हम थोड़ा सुनेंगे। दीदी जी का लौकिक नाम गोपी था। आप एक बहुत नामी ग्रामी धनाढ्य सिंधी परिवार से थी। यज्ञ की स्थापना के समय अनेक बंधनों को तोड़ते हुए अपनी लौकिक माँ क्वीन मदर और लौकिक बहन शील इंदिरा के साथ झाटकू रूप से समर्पित हो गई।
आपका बाबा से अटूट प्यार था। हर पल हर बोल में बाबा बाबा ही निकलता। जैसे लौकिक नाम गोपी था तो दीदी का संस्कार भी ऐसा, गोपी समान, गिरधर की सच्ची सच्ची गोपी। हर बोल हर संकल्प में सदा बाबा बाबा शब्द निकलता था। और दीदी में खास परख शक्ति, ईश्वरीय नियमों को दृढ़ता से पालन करने और कराने की शक्ति बहुत तीक्ष्ण थी। आप दिलवाला की सच्ची दिलरुबा थी। दीदी को अव्यक्त नाम मिला मनमोहिनी। दीदी के सानिध्य में जो भी आता, दीदी उसका मन ऐसा मोह लेती जो वह बाबा का बन जाता। दीदी को ही बाबा ने माउंट आबू को चुनने की सेवा दी। यज्ञ के लिए स्थान ढूंढने की सेवा जवाबदारी बाबा ने दीदी को दी थी। तो दीदी ने 1950 में पहले पहले आबू को पसंद किया और पूरे यज्ञ को कराची से आबू लेकर आई। यज्ञ स्थानांतरित हुआ तो दीदी ने विशेष उसमें ये पार्ट प्ले किया। 1952 से जब ईश्वरीय सेवाएं प्रारंभ हुई, उस समय आप पहले पहले दिल्ली, इलाहाबाद आदि स्थानों पर अपने त्याग तपस्या के आधार पर कई सेवा केंद्र खोलने के निमित्त बनी और मातेश्वरी जगदम्बा माँ के अव्यक्त होने के पश्चात 1965 से आप फिर से बापदादा के साथ मधुबन में रहकर यज्ञ की इंटरनल कारोबार को, पूरे प्रशासन को संभालने में राइट हैंड बनी। उन्नीस सौ बावन से लेकर 1964 तक आपने ईश्वरीय सेवाओं का विस्तार किया और फिर 1965 में मम्मा के जब मम्मा ने जब ये व्यक्त देह त्याग किया तो फिर आप बाबा के साथ मधुबन में ही इंटरनल कारोबार से संभालने में सेवा साथी बनी। और उन्नीस सौ उनसत्तर में 1969 में ब्रह्मा बाबा के अव्यक्त होने के पश्चात दीदी और दादी प्रकाश मणि की जोड़ी ने पूरे यज्ञ को संभाला और दोनों ने मिलकर मात पिता के रूप में देश विदेश के सर्व ब्राह्मण परिवार की निस्वार्थ सेवा की और पूरे विश्व में सेवाओं की धूम मचाई। दीदी दादी की जोड़ी को सब कहते थे, शरीर दो है, आत्मा एक है। ऐसी एकता का प्रूफ देकर एक दो की राय को सम्मान देते हुए यज्ञ को निर्विघ्न बनाकर आगे बढ़ाया।
दोनों ने इतना एकता से यज्ञ को बिल्कुल निर्विघ्न बनाया। मात पिता बनकर दीदी दादी की जोड़ी ने यज्ञ को खूब पालना दी। दीदी जी 28 जुलाई 1983 को 28 जुलाई 1983 को अपने भौतिक देह का त्याग कर अव्यक्त वतनवासी बनी। आज उनके पुण्य Smruti divas पर उनकी अनेकानेक विशेषताएं नजरों के सामने घूम रही है। उनकी कुछ विशेषताएं और मीठी शिक्षाएं आपके पास भेज रहे हैं। इन्हें अपने जीवन में अनुसरण करते हुए हम भी अपने पूर्वजों के समान बनकर बाप दादा का नाम रोशन कर सकते हैं। तो इसमें हम आज पहले भाग में सुनेंगे दीदी मनमोहिनी जी द्वारा प्राप्त मधुर अनमोल शिक्षाएं। बाबा ने संपन्न बनाने के लिए हम बच्चों को श्रीमत दी है। श्रीमत पर चलने का आधार है एक बल एक भरोसा। यह श्रीमत की नींव है। बाबा के हर इशारे को हम एक्ट में तभी ला सकेंगे जब पूरा फेथ होगा। बाबा के हर इशारे को हम एक्ट में तभी ला सकेंगे जब पूरा फेथ होगा। जिसमें फेथ होता है उसकी राय में कभी अपनी राय मिक्स नहीं हो सकती। एक बाबा की राय पर चलने से हल्के रहेंगे। बाबा ने कहा है जिम्मेवारी बाबा को दे दो और खुद हल्के रहो। जिम्मेवारी बाबा को दे दो और खुद हल्के रहो। अगर किसी के मन में यह संकल्प चलता है कि बाबा तो अब साकार में नहीं है, तो ये भी संशय है। अमृत वेले विधि पूर्वक योग में बैठते हैं तो अनुभव करते हैं कि बाबा लेन देन कर रहे हैं। स्व स्मृति में रहेंगे तो बाबा को जो अपना कार्य कराना है कराते रहेंगे। विधि पूर्वक बैठने से सिद्धि होगी, अर्थात बाबा की टचिंग अनुभव होगी। ऐसा लगेगा जैसे बाबा अपना कार्य मुझ आत्मा को निमित्त बनवाकर करा रहा है। स्व स्मृति में रहेंगे तो बाबा को जो कार्य अपना कराना है कराते रहेंगे, कराते हैं, ऐसा अनुभव करेंगे। जैसे श्वास के बाद श्वास उठता है, वैसे संकल्प के बाद संकल्प उठता है। दोनों की रेस है। कर्म में श्वास जल्दी चलते, योग में संकल्पों की स्पीड का पता चलता है।
एक बाप की याद के प्यार के संकल्प में एकाग्र हो जाएं तो सब रस प्राप्त होते हैं। एकाग्र वृत्ति की धरनी पर हर संकल्प फलदायक होता है। इसके लिए कर्म योग का अभ्यास चाहिए। दिनचर्या पर अटेंशन हो। न्यारे और प्यारे की स्थिति बहुत मीठी अवस्था है। अगर एकाग्रचित्त अवस्था बनानी है तो दीदी कहती हैं कि अपने ऊपर सारा दिन अटेंशन रखना है। ऐसे नहीं सुबह उठे, योग किया, मुरली सुनी और बस फिर सारा दिन अटेंशन ना रहे, ऐसा नहीं। दिनचर्या पर भी अटेंशन हो तो न्यारी प्यारी अवस्था भी हो, कर्म योग का अभ्यास भी चाहिए। हर बात में पहले अपना दोष निकालना है, तब परिवर्तन और उन्नति संभव है। और प्रैक्टिकल में हम करते क्या हैं? दूसरों का दोष पहले ढूंढते हैं। दूसरों का दोष हो ना हो लेकिन ढूंढेंगे ज़रूर। और दीदी जी क्या शिक्षा दे रहे हैं? हर बात में पहले अपना दोष निकालना है, तब परिवर्तन और उन्नति संभव है। हमारे पुरुषार्थ की पहली सीढ़ी है देह सहित देह के संबंधों से उपराम। लेकिन अभी तक इस सीढ़ी पर कई तो चढ़े ही नहीं हैं। इसके लिए याद रहे कि प्रीति एक बाप से और दुनिया से केवल रीति निभानी है। प्रीति एक अपने बाप से, पिता से और बाकी दुनिया से रीति निभानी है। सदा अपने स्वमान में स्थित रहें तो फरिश्तेपन की स्टेज दूर नहीं। कभी-कभी अगर कमजोरी के संकल्प उठते हैं तो कहेंगे स्वमान की स्टेज से नीचे आ गए। महारथी की मुख्य निशानी है फॉलो फादर और हर कदम श्रीमत पर। तो जो स्वरूप बाबा हमारे से चाहते हैं वह अभी प्रत्यक्ष होना चाहिए। सदैव याद रहे, जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख और भी करेंगे। हमें बाबा के दिल तख्त नशीन बनना है। एक तो ये स्लोगन याद रहे, जो कर्म मैं करूँगा मुझे देख दूसरे भी करेंगे और मुझे बाबा के दिल तख्त नशीन बनकर दिखाना है। अगर दिल कहाँ टुकड़ा टुकड़ा होगी तो बाबा स्वीकार नहीं करेंगे। बाबा की दिल और मेरी दिल में अंतर ना हो। कोई कितना भी गुणवान हो, हमें उस पर न्योछावर नहीं जाना है। देखना है इसको ऐसा गुणवान बनाया किसने। दीदी कह रही हैं कि किसी के गुणों को देखकर उस पर न्योछावर जाने से पहले ये प्रश्न पूछो कि इनको ऐसा गुणवान बनाने वाला कौन, जिसने इनको ऐसा बनाया वो कितना श्रेष्ठ होगा।
तो बुद्धि डायरेक्ट उस बाप की तरफ चली जाएगी। जब बाबा की दिल से दिल मिल गई तो और कहाँ जा नहीं सकती। इसमें यह गुण है, इसके लिए इनसे हमारा स्नेह है। ये भी बहुत सूक्ष्म माया है। सूक्ष्म रूप में माया बहुत महीन रूप में प्रवेश कर लेती है। इनका गुण अच्छा लगता है, इनकी सेवा अच्छी लगती है, इसलिए हमें इससे स्नेह है, तो वो भी माया का रूप हुआ ना। हमें अभी इससे भी पार जाना है। जब दिलबर को दिल दे दी तो बुद्धि और कहाँ भी नहीं फंसानी है। हमारा संसार, हमारा परिवार एक ही है। हमारा तो एक बाप, दूसरा न कोई। ये भी महारथियों की निशानी है, इससे ही किला मजबूत होगा। जो हम सबको पहले दिन सुनाते हैं कि तुम्हें चार नियमों का पालन करना है, ब्रह्मचर्य, सत्संग, शुद्ध अन्न और दैवी गुण। ये चार पिलर हम बताते हैं ना, तो हम अपने में चेक करें कि कहाँ तक इन नियमों का पूर्ण रूप से पालन किया है। कर्मणा में तो नहीं आते, लेकिन मनसा में भी संकल्प ना आए, कोई भी व्यर्थ या विकारी संकल्प ना आए। सदैव संग दोष से बचे रहें। सदैव एक बात याद रहे कि एक की सुननी है, एक को ही दिल में बसाना है। हमेशा ध्यान रहे कि चढ़ती कला वाले का ही संग करना है। योग से अगर मेरे विकर्म विनाश हुए हैं तो मेरी पुरानी देह अभिमान वाली नेचर बदल जाएगी, बुद्धि की लाइन क्लियर हो जाएगी, बोझ से हल्के रहेंगे, सदा चढ़ती कला का अनुभव होगा। मेहनत कम, सफलता ज्यादा मिलेगी। ये सब निशानियां हैं योग युक्त आत्मा की। क्या क्या सुना? देह अभिमान की नेचर बदल जाएगी, बुद्धि की लाइन क्लियर होगी, बोझ नहीं लगेगा, चढ़ती कला का अनुभव होगा और कम मेहनत सफलता ज्यादा होगी। अब घर चलना है, ये याद रहे। दीदी ने भी सबको यही पाठ पक्का कराया, अब घर चलना है, अब वापस घर जाना है, तो ऑटोमेटिक सब तरफ से दिल हल्की हो जाती है, कोई परवाह नहीं। खाते पीते उठते घर चलना है, इससे बाप याद रहेगा, पुरानी दुनिया से किनारा हो जाएगा। फिर तेरा मेरा, इसने किया उसने किया, ये शब्द भी मुख से नहीं निकलेंगे। ये भी महारथी की निशानी है। अगर कोई कहे तुम्हारे में ये कमजोरी है तो, तो क्या करेंगे? अगर कोई हमें कोई सावधानी दे रहा है, शिक्षा देता है और कहता है आपके अंदर ये कमजोरी देखने में आती है, तो देखो दीदी क्या कहती हैं, उसे फौरन मानना चाहिए।
बैठकर जिद करना, सिद्ध करना, ये हमारे ब्राह्मण परिवार का नियम नहीं है। मेरे अंदर ये नहीं है, मैं ऐसी नहीं हूँ, मैं ऐसा नहीं करती हूँ। जिद्दीपने का और सिद्ध करने का संस्कार, दीदी कहती है ये अपने संस्कार नहीं है, इसीलिए उस समय स्वीकार कर लो। वैसे भी हमेशा बाबा क्या कहते हैं, मम्मा भी कहा करती थी, शिक्षाओं को संभाल कर रख लेना चाहिए, कभी ना कभी काम आएगी। कभी किसी पर प्रभावित नहीं होना। बाबा ही मेरा संसार है, एक बाबा दूसरा न कोई। जरा भी किसी देहधारी में रग नहीं जानी चाहिए। अगर कोई सेवा में सहयोगी है, धन से सहयोग करता है, तो वो अपना भाग्य बनाता है, हमें उसके पीछे लट्टू नहीं होना है। मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, एक बाबा से ही सब कुछ लेना है। लेन देन से बहुत गहरा हिसाब बनता है, इसलिए किसी से पर्सनल कुछ भी नहीं लेना है। सबका संबंध एक से जुड़ाना है, मेरे से किसी का संबंध ना जुड़ जाए, ये बहुत ध्यान रखना। किसी भी रूप में, चाहे वो सेवाओं का कोई भी रूप हो, ज्ञान का रूप हो या स्थूल सेवाओं का रूप हो या कोई वस्तुओं के रूप में हो, लेकिन हमारा संबंध किसी व्यक्ति से नहीं जुड़ना चाहिए। सबसे बड़ी बीमारी है नाम रूप की। फैमिलियरिटी बहुत बहुत नुकसान करती है, इसीलिए कभी किसी देहधारी से दिल नहीं लगाना। एक बाबा के सिवाय और कोई बुद्धि को अपनी तरफ ना खींचे। बाबा ही हमारा संसार है। तुम्ही से खाऊं, तुम्ही संग रास रचाऊं, तुम्ही को दिल का हाल सुनाऊं। सब संबंधों का सुख एक बाबा से लेना है। मेरा तो एक, दूसरा न कोई। यह पाठ पक्का करना है। हमारी कथनी, करनी और रहनी समान होनी चाहिए। कहें एक, करे दूसरा, अब ये शोभता नहीं। इसलिए कथनी, करनी और रहनी सब समान होनी चाहिए। कभी किसी का घर नहीं फिटाना है, आपस में प्यार प्रेम से रहना है। कभी घर में झगड़ा ना हो, ये ध्यान रखना है। एक ने कहा, दूसरे ने माना, उसको कहेंगे ब्रह्मा ज्ञानी। कभी भी मतभेद में नहीं आना। तू, मैं, तेरा, मेरा, ये रावण कराता है। हम तो रावण संप्रदाय से अभी राम संप्रदाय में आ गए, इसलिए रावण का अंश भी हमारे में नहीं होना चाहिए।
ईश्वरीय मर्यादाएं हमारे जीवन का श्रृंगार है। कभी कोई मर्यादा का संकल्प से भी उल्लंघन नहीं करना है। मर्यादाएं हमारी रक्षा करती है, इसीलिए इसमें कभी बेपरवाह नहीं बनना। जो मर्यादा की परवाह करते हैं बाबा उनकी परवाह रखता है। कितनी अच्छी बात है, जो मर्यादाओं की परवाह करता है तो बाबा उन बच्चों की भी परवाह करता है। तो ये है दीदी जी के द्वारा मिली हुई मधुर अनमोल शिक्षाएं। इन सब शिक्षाओं में एक एक शिक्षा में जैसे एक एक हाँ ज्ञान का सार, ज्ञान का एक लेसन छुपा हुआ है। तो उन सब शिक्षाओं को हम इस तरह अपने जीवन में समा लें कि उन शिक्षाओं का हम स्वरूप बन जाएं। अच्छा, इसका अगला भाग हम कल सुनेंगे।